आज के टॉपिक की बात करते हैं, अब ये जो चीज है वो बहुत ही मज़ेदार चीज है, वैसे पिछले दो सालों में इंटेल ने बहुत सारी ऐसी चीजे की हैं, जिस पे बहुत कुछ बोला जा सकता है और बहुत सारे वीडियोस बनाए जा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे वीडियो मुझे बनाना पड़ेगा और आप सबको समझाना पड़ेगा कि आप ये गलती ना करें ठीक है बहुत सारे ऐसे सब्सक्राइबर्स हैं जो इंटेल प्लैटफॉम पे हैं और वो इंटेल आप्टेन पर्चेस करना चाहते हैं या ऐसा आभी सिस्टम बिल्ड करना चा जाता हूं कि आप ये गलती ना करें इंटेल ऑप्टेन एक बैटर ऑप्शन नहीं होगा ठीक है मैं यह नहीं करता हूं इंटेल प्रॉडक्ट्स और बहुत सारी चीज़े लेकिन कुछ चीज़े ऐसी होती है जहां पर हमें थोड़ा सा डीपली सोचना पड़ता है कि ये क् ठीक है तो देखिए इंटेल ऑप्टेन डेखिए डेफिनिटल इंटेल की टेक्नोलोजी है तो एमडी यूजर चाहे उसके पास अच्छे सचा मदरबॉर्ड भी हो उसके एमडी यूजर इसको यूज नहीं कर सकता ठीक है तो यहां से एलिमनेट हो जाते हैं अगर हम इंट यूजर हैं जो अल्रेडी इंटल प्लैटफर्म पे थे यानि कि फॉर्थ जनरेशन या फिफ्फ जनरेशन या सिक्थ जनरेशन भी थे वो लोग भी इसे यूज नहीं कर सकते हो अगर आपको पता हो मैंने इंटल आप इंप वीडियो बनाया था इस साल के बिगिनिंग में ठीक है उसमें मैंने यह चीज घई थी कि सेवन जनरेशन के साथ उन्होंने जब लॉंच किया तब इसे लॉंच किया था तो सेवन जनरेशन या उससे बेटर अगली जनरेशन पर हो तो आप इसे यूज कर सकते हो अब उस वीडियो को अगर आप ध्यान से देखोगे तो ब वीडियो बनाके क्लैरिफाई किया तर आपको समझाया था लेकिन उस वीडियो मैंने कहीं भी यह नहीं कहा था या किसी को भी रेकमेंड नहीं किया था कि आप इंटल ऑप्टेन खरी दिये ठीक है एक चीज है जो मैं आपको समझाना चाहता हूं कि यह जितनी भी कैशिंग टाइप की जो चीज है ना एसेशडी कैशिंग रेम कैशिंग इंटल ऑप्टेन या अभी-अभी-अभी एमडी ने भी अपना एक ऐसा फीचर कहलीजी या टेकनोलोजी कहलीजी रिलेस किया है स्टोर एम आई ठीक है तो वह भी एसेशडी कैशिंग ही है बेसीकली जैसे इ इन आरियों में इंटल ऑप्टेन से बेटर है यह जो कैशिंग जैसी जो चीज है वो हर एक सिचुएशन में आपके लिए सेकंड प्राइटी पर होना चाहिए ठीक है अगर आपके सिस्टम एक एसेशडी लगी हुई है और उसके बाद आप दूसरी एसेशडी है उससे में मैं कहा रहा हूँ यह सबके लिए अपला होता है चाहिए एमडी यूजर हो इंटल इसवेरो तो अब बात करते हैं कि इंटल ऑप्टेन की आप इंटल ऑप्टेन जो है वो एसेशडी केशिंग का ही अगला वर्जन आप कंसिडर कर सकते हो तो इससे आप अपना पूरा ह हाड ड्राइब बेज जो सिस्टम है ना उसका परफॉमंस बढ़ा सकते हो ऐसा वो लोग कहते है और ऐसा होता भी है लेकिन मेरा क्वेस्टन यह है मैं आप सबसे पूछना चाहता हूं कि ऐसा कौन सा यूजर होगा जो इंटल प्लैटफोर्म पे है उसके पास सेवन्थ जन प्लैटफोर्म पे सिस्टम बिल्ड कर रहा है तो वह अपनी सिस्टम में SSD क्यों लगवाएगा एक सीधा सा सवाल है ठीक है फिर भी उन्होंने यह जो चीज है वो लांज की इंटल अब मैं इसके अगेंज नहीं हूं लेकिन यह जो चीज है ना वह कंप्लीटली सर्वर्स क की जाए तो यह बेस्ट है लेकिन उन्होंने फिर भी पता नहीं क्यों उसके दो छोटे-छोटे मॉड्यूल लॉंच किए 16 गीगाबाइट के 32 गीगाबाइट के कंजूमर लेवल पे और कंजूमर के बीच में एक ऐसा हाइप बनाया और हाइप उसी चीज के बारे में बनत कर रहे हैं अभी तो इंटेल ऑप्टेन को अवोइड कीजिए ठीक है मैं यह नहीं कहूंगा कि उससे आपका पर्फॉमंस नहीं बढ़ेगा लेकिन उससे बैटर ऑप्शन है SSD आप अपनी सिस्टम में एक SSD अटलिस सेटा SSD लगाईए ताकि आपको हर एक सिनारियों में उसस सेटा SSD सेमसंग की अच्छी सेटा SSD वह आ जाएगी छेजार रूपे में ठीक है 128 गिक का वर्जन तो आ ही जाएगा मैं प्रो की बात कर रहा हूं यह वह तो शायद छेजार में 240 गिगाबाइट की भी आ जाएगी ठीक है और अगर कोई यूजर है जो M.2 SSD पर्चेस करना चा साथ better solution है क्योंकि Optane में होता क्या है अभी जिसको नहीं समझ मैं में उसको समझा देता हूँ यह SSD Caching Technology है तो हाड रोय में जो फाइले बड़ी होती है उसको जब हम नॉर्मल कंडिशन में लोड करते हैं तो maximum जो हाड रोय का performance होगा उतनी स्पीड पे ही फाइले लोड होगी तो उसका जो maximum performance होगा उसके हिसाब से फाइले लोड होगी तो थोड़ी सी जल्दी हो जाएगी लेकिन caching जैसी जो चीज है उसमें जो results मिलते हैं वो with the passage of time मिलते हैं और सबसे बड़ी और सबसे important बात कि caching में वहां से फाइले सिर्फ read की जाती है जब write करने की बात आती है तब तो फाइले hard drive पे ही write की जाती directly तो performance उतना ही मिलेगा जितना hard drive का होगा यानि कि 100 to 150 megabytes per second लेकिन अगर आप सेटा SSD भी लेते हो NVMe लेते हो M.2 तो बहुत अच्छी बात है लेकिन अगर आप सेटा SSD भी लेते हो तो भी वहां पे आप 500 megabytes per second की speed से फाइल लोड भी कर सकत हो मतलब read भी कर सकते हो write भी कर सकते हो ठीक है तो caching जो चीज है ना वो temporary है एक जुगार जैसी चीज है लेकिन अगर आप system बिल्ड करना चाते हो और overall अच्छा performance लेना चाते हो तो मैं आप सब को recommend करूंगा कि अपनी system SSD लगवाई है जिन लोगोंने भी obtain ले लिया है ठीक है यूज करो लेकिन जो लोग अभी नया system बिनाना चाते हैं मैं उनको तो recommend करूंगा कि इससे दूर रहो एक अच्छी SSD लगाओ सिटा SSD लो या NVMe लो तो आपको बहुत अच्छा performance मिलेगा तो overall जो system का performance है बढ़ेगा और आपको नजर भी आएगा बहुत सारे लोग ए SSD caching या जो भी फाइल है frequently use होती है उसको जब इस module में place कर दिया जाएगा उसके बाद आपको performance दिखाई देगा और वो भी अगर आप note कर सकते हो ठीक है वरना तो शायद आपको पता भी नहीं चलेगा कि क्या यहां पर फर्क पड़ा और कितना खर्चा करने के बाद भी क्या मिला ठीक है तो performance मिलेगा मैं यह नहीं कहता है नहीं मिलेगा लेकिन उससे बैटर ऑप्शन है SSD क्योंकि SSD में दोनों चीज़े हो सकते है रीड़न राइट दोनों SSD पर होगा प्लस यहां पर स्पेस भी जाधा मिलता है तो जैसे मैंने कहा 6000 रूपेस में 32GB का module लेने से अच्छा ह है कि आप 6000 रूपेस में 120-128GB की या 240GB की SSD लो तो वहां पर बहुत ज्यादा डेटा आप रख सकते हो ठीक है तो यह चीज़े आपको समझनी पड़ेगी Intel Optane का जो सबसे बेस्ट जो चीज मुझे लगी यह प्राइज वाई सबको दूर अगर रखे हम तो सबसे बेस्ट चीज है उसका जो इंडूरंस है यानि कि रिड़न राइट साइकल MTBF में टाम इट्विन फेलियर यह बहुत जादा है एक SSD के मुकाबले बहुत जादा है और इसलिए मैंने कहा कि यह जो चीज है वो सर्वर के लिए बहुत ही बेस्ट है क्योंकि सर्वर में थावजंड्स ओफ रिक्वेस्ट एक साथ आती है साइमें डेलिसली अब एक नॉर्मल कंप्टर में नॉर्मल यूजर के PC में वो इतना काम ही नहीं करता या इतने तो उसके लिए जो SSD है वो more than enough है यह जो चीज है वो सर्वर का ही concept है अगर आप देखोगे Intel Optane सर्च करोगे Intel SSD सर्च करोगे 900P तो यह जो कैशिंग जैसी चीज है वो सर्वर में ही की जाती थी यह उनका पुरानी चीज है लेकिन उन्होंने फिर भी consumer level पे launch किया और दो ऐसे चोटे-चोटे module launch कर दी है इसकी एक 118GB वाला module भी है जो की 28,000 रुपे में आता है अगर कोई user गलती से वो खरीता है तो 28,000 में तो उसे Samsung की M.2 NVMe भी मिल जाएगी बहुत अच्छी 500 512GB के भी उसे आराम से मिल जाएगी वो 25,000 में ही मिल जाती है अगर सेटा SSD खरीदेगा तो 1TB की सेटा SSD उसे मिल जाएगी तो यह सारी चीज़े आपको समझनी पड़ेगी यहाँ पे इन जनरल इस पूरे वीडियो में मैं इतना सब कुछ बोल के आपको यही समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि Intel Optane को आप ना खरीदे आप एक सिंपल SSD लगवाई उसकी जगह त 32GB का मॉडियो लिया तो वह पूरा भर गया जिन फाइलों को आप फ्रेक्वेंटली यूज़ करते हैं अब उसके बाद कोई फाइल अगर आप यूज़ करोगे तो वहां पे फिर से आपको परफॉमंस नहीं मिलेगा ठीक है तो यह मैं जैसे मैंने कहा एक जुगाड की तर सब्सक्राइब को बताना चाहता हूं कि आप ये गलती ना करें ठीक है जिन लोगों ने ले लिया है कोई बात ने यूज़ कीजिए बहुत अची चीज़ है लेकिन जो नए यूज़र्स हैं वो ये गलती ना करें और एक SSD के साथ अपना पूरा सिस्टम बनाए ताकि आपक कुछ क्वेश्चन है कुछ इस्यू है तो पूझे याल डेफिनिटली आंसर यो थैंक्यों सो माच